देश को एक मजबूत विकल्प चाहिए, आज हम लोग विपक्ष में हैं, लेकिन जो विपक्षी पार्टी हैं उसमें इतना अनुभवी नेता हैं, अगर आज हम तै करें, साथ में काम करें, जनता के मुद्दों को साथ लेकर चलें, जनता के बीच जाएं, संघर्ष करें, को से गरीब और कमजोर वर्गों को मुख्यदार में लाने के लिए काम करें, ऐसी सरकार हमें मिल सकते हैं, जिस तरह से एक के बाद एक जो हमारी समयधानिक संस्थाएं हैं, उनको घेरा जा रहा है, नौ साल देश की जनता नेक सरकार को भरपूर ताकत देके देखा, भहुमत संत्र जादा दिखता है, मौब बनते हैं, कोई अंसुचे जाती के व्यक्ति को, कहीं मुसल्मान को, कहीं आदिवासी को घेर के मारा जाता है, और अन्याय सेने के बाद भी पीड़तों को न्याय नी मिल रहा है, तो इसलिए जरूरी है कि एक डेमोक्रेटिक सरकार जो देश के समयधानिक मूलियों को मानती हो, और उन्ही को आगे बढ़ाने के लिए, देश को मजबूत करने के लिए कार करें, देश की रक्षा नीती को कमजोर किया गया, देश की अर्थ विवस्ता चर्मरा चुकी है, देश में जो कमेरा वर्ग है, जो किसान वर्ग है, जो आज एक समन्वे बनेगा, चर्चाएं होंगी और उससे रास्ता निकलेगा,